कानून अपना काम करता है, इस पर हमारी कोई टिप्पणी नहीं। लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा, पीएफआई आज एक आतंकवादी संगठन है जो भारत विरोधी काम करता है। पूर्णिया को उसने अपना सेंटर बनाया है, फुलवारी शरीफ में पकड़े गए, उसकी प्लानिंग आपने देखा सुना कि वो भारत को पहले ही मुस्लिम राष्ट्र बना देना चाहता उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले। तो जो इतना बड़ा कुकृत्य करता हो, फंड इकट्ठा करता है, भारत के खिलाफ आंदोलन करता है, भारत के जनमानस को भड़काता है, तो ऐसे संस्थानों पर अगर कार्रवाई हो रही है, दुर्भाग्य है जब फुलवारी शरीफ में पीएफआई पर छापे पड़े तो जो पुलिस का वक्तव्य आया था वो निराशाजनक आया था। उसे सांस्कृतिक संगठन बताने की कोशिश की गई थी। ये नीतीश बाबू, ये लालू बाबू, Lalu Yadav, ये लोग नीतीश जी तुष्टिकरण की राजनीति करते हैं। तुष्टिकरण की राजनीति में कभी लालू जी सिम्मी को, लोग कहते हैं कि सिम्मी पर जब बैन हुआ तो सिम्मी को बंद करके पीएफआई बनाया। तो ये सिम्मी को जब बंद हुआ था उसमें Lalu Yadav का राज था। ये Bihar खास करके स्लीपर सेल आतंकवादियों के लिए बनते जा रहा है, राजनीतिक संरक्षण है और ये संरक्षण के कारण यहाँ फलता फूलता है। और तेरह राज्यों में फुलवारी शरीफ में जो कागजात मिले उसमें तेरह राज्यों से जुड़े हुए रहे, तेरह जिलों से।
कल कल गृह मंत्री भी आ रहे हैं पूर्णिया।